Hello friends, welcome to S K creativity. तो फ्रेंड्स, आज हम बहुत ही प्यारा सा एक bag banana सीखेंगे। तो वीडियो आपको काफ़ी पसंद आएगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और फ्रेंड्स, अभी अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो फ्रेंड्स, आइए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये ग्रीन कलर का मैंने जो कॉटन fabric होता है वो वाला मैंने लिया है और उसके नीचे जो है मैंने पेपर पेस्टिंग को चिपका लिया है। और फ्रेंड्स, अगर आपके पास भी ऐसे पेपर पेस्टिंग के पीस पीस पड़े हों छोटे छोटे तो आप देखो मेरी तरह जोड़ के उनको चिपका सकते हो। तो इसकी लंबाई जो है ट्वेंटी टू है और साढ़े तेरह इंच जो है इसकी चौड़ाई है। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, इसको फोल्ड करना है। तो मैंने सीधा करके इसको देखो ऐसे फोल्ड कर लिया, पूरा बराबर से हमने फोल्ड करके। और यहाँ पे हमने दो बाई दो के जो हैं बॉक्स बनाने हैं, जो इसका बेस बनाएँगे। तो दो बाई दो का मैं बेस बनाऊँगी इसका, दोनों साइड पे बेस बना के फिर इसकी कटिंग कर लेंगे। अगर आपके पास पेपर पेस्टिंग नहीं है तो आप यहाँ पे बुकरम भी लगा सकते हो, लेकिन ये कपड़ा काफ़ी पतला था ना, तो इसको हार्ड करने के लिए मैंने पेपर पेस्टिंग को चिपका लिया है। अब ऐसी देखो ये जो बोरी होती है ना, राशन वाली दुकान पे मिलती है ये बोरी, तो ये इसका यूज़ करने वाली हूँ मैं इस bag में। ये देखो ऐसी है कुछ वाटर प्रूफ सी, तो बीच में मैंने बोरी रख ली है देखो, और नीचे जो है एक पुराना कपड़ा रख लिया जो कि मेरा सोफ़ा कवर था, काफ़ी पुराना था, तो उसका मैंने यूज़ किया है नीचे लाइनिंग के लिए। अभी इन तीनों पीसेस जो हैं इनको मैं स्टिच कर लेती हूँ। तो अगर फ्रेंड्स आपके पास कोई पतला कपड़ा है ना, तो आप पेपर पेस्टिंग अगर नीचे चिपका लोगे कपड़े के नीचे, तो कपड़ा जो है काफ़ी हार्ड हो जाएगा और उसके साथ क्या है कि आपका जो भी आप प्रोजेक्ट बना रहे हो उसकी फिनिशिंग भी अच्छी आएगी। तो पेपर पेस्टिंग को आपने ज़रूर पेस्ट कर लेना है। अभी सारा कटिंग करके ये देखिए, तो ये जो धागा होता है ना, ये देखो ऐसी रील होती है जो, इसका हम फ्लावर बनाएंगे। तो हमने क्या करना है, हाथ पे ये देखो पंद्रह बार मैंने लपेटा है। आप थोड़ा बड़ा बनाना चाहते हो, घना बनाना चाहते हो तो आप बीस बार भी लपेट सकते हो, लेकिन मैंने पंद्रह बार लपेटा है तो काफ़ी अच्छा आ गया था। अब देखो एक धागा लेकर ऐसे हमने रखना है और पक्का करके इसको दो तीन हमने अच्छे से गांठ लगा देनी है। और साइड से ये देखो दोनों साइड से हमने कट कर लेना है। ये देखिए फिर ना ऐसे ही कितने सारे फ्लावर जितने भी मुझे चाहिए मैं सारे पहले रेडी कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ कि कैसे हम इनको अटैच करेंगे। तो ये देखिए सारे फ्लावर मैंने बना लिए हैं। अब देखिए हमने कैसे इनको अटैच करना है। ये देखिए मैं जूम करके आपको दिखा देती हूँ। ऐसे करके हमने इसको पकड़ना है देखो, और ऐसे हाथ से अच्छे से फैला लेना है।
और बराबर करके हमने पूरा गोलाई में इसको कट कर लेना है। पूरे जो हमारे धागे हैं ना, इनको हमने बराबर करके अच्छे से बराबर कर लेना है पूरे। और सारे फ्लावर जो हैं इसी तरह से मैं तैयार कर लूँगी। ये देखिए, तो इसको मैं हॉट ग्लू गन से चिपका लूँगी और बाद में ना इसको आप सुई धागे से टांके भी लगा सकते हो। तो सारे फ्लावर ऐसे ही मैं रेडी कर लूँगी और कटिंग हमने बराबर से करनी है इसकी। तो ये देखिए हॉट ग्लू गन की हेल्प से मैं इसको जो है चिपका लूँगी। तो ऐसे करके मैं सारे जितने भी फ्लावर हैं सबको बनाते जाऊँगी और सारे जो हैं ये देखिए ऐसे चिपका लूँगी। और सुई धागे से ना ये देखो बड़ी सुई मैंने लेके उस पर टांके भी लगा लेंगे ताकि ये और मजबूत हो जाए और बिल्कुल नहीं निकले। जब भी हम इसे वॉश करें तो निकले नहीं। तो सभी को चिपका के थोड़े इस पर टांके लगा के फिर मैं आपको दिखाती हूँ पूरा ये। तो जैसा भी डिज़ाइन आप बनाना चाहो बना सकते हो। जैसे भी ये जो फ्लावर मैंने बनाए हैं ना, जैसे भी आप लगाना चाहते हो लगा सकते हो। तो काफ़ी सस्ता रहता है ये का ये जो रील होती है, ये आपको किसी भी जहाँ पे लेस वगैरह मिलती है ना, लेस वगैरह बटन और लेस का सामान मिलता है, वहीं पे आपको ये मिल जाएगी। ये हम सिलाई में जो पाइपिंग बनाते हैं ना, तो पाइपिंग में मैं इसको यूज़ करती हूँ। पाइपिंग बनाने के लिए जो कपड़े की हम पाइपिंग बनाते हैं, बारीक सी पाइपिंग बनाते हैं ना डोरी वाली, तो ये वाली डोरी ही मैं पाइपिंग में डालती हूँ। तो उसी डोरी के साथ ही मैंने जो है ये फ्लावर बनाए हैं। अगर आपके पास ये वाली डोरी नहीं है, ये वाला धागा नहीं है, तो यहाँ पे आप वूल का भी यूज़ कर सकते हो। वूल के साथ भी आप जो है ये फ्लावर जो बना सकते हो। मैंने ये जो bag बनाया है ना, आज इसमें मैंने कोई क्विल्टिंग नहीं की है, क्योंकि मैंने ऊपर से उस पर वो लगाने थे ना। तो ये देखिए हैंडल मैंने रेडी कर ली हैं, जो कि मैंने 23 इंच लंबे रखे हैं हैंडल। तो अब bag का हम सेंटर कर लेंगे और दोनों साइड से तीन तीन इंच पे एक निशान लगाऊंगी। ये देखिए तीन तीन इंच पे निशान लगा लिया मैंने दो सेंटर करके और हैंडल हमने अटैच कर देने हैं। देखो हैंडल को हमने अंदर वाली साइड को रखना है, नीचे वाली साइड को, और ऐसे घुमा के दूसरी साइड से भी हैंडल को हमने पक्का करके स्टिच कर लेना है। तो दोनों साइड पे मैं हैंडल अटैच कर लेती हूँ पहले, फिर हम इस पे जिप अटैच करेंगे। तो ये देखिए दोनों साइड पे मैंने जो है ना हैंडल अटैच कर लिए हैं। ये देखो बहुत ही प्यारा bag बनेगा ये हमारा। अब हम इस पे ज़िप अटैच करेंगे। तो ज़िप मैंने ले ली है, ज़िप को ना मैं खोल लूँगी और रनर जो है मैं इसमें बाद में डालूँगी। तो एक पीस जो है जिप का एक साइड पे लगा दूँगी और दूसरा पीस जो है दूसरी साइड पे लगाऊँगी और बाद में हम इस पे रनर, इसमें रनर डालेंगे। तो जिप को मैंने देखो अटैच कर लिया, थोड़ा सा मैंने ना इसको जिप को एक्स्ट्रा रखा है क्योंकि हमने रनर डालना है बाद में। अब एक इंच चौड़ी मैंने पट्टी ली है जो कि जिप की हमने अंदर से फिनिशिंग करनी है, उसको इसीलिए ये पट्टी जो है हम इस पे लगाएँगे bag पे। तो ये पट्टी मैंने लगा ली है। अब हमने क्या करना है, एक्स्ट्रा जो है इसका धागे वगैरह इसको मैं कटिंग कर लूँगी और ऊपर से ये देखो ऐसे करके और एक ऊपर से टॉप स्टिच लगा दूँगी। ये देखिए, ये सिलाई एक मैंने लगा ली है और अब हमने इसको अंदर वाली साइड को फोल्ड करना है। ये देखिए, ऐसे आप जिप की फिनिशिंग करोगे तो जिप में कभी भी कोई धागा वगैरह नहीं अड़ेगा और bag की फिनिशिंग जो है ना वो भी काफ़ी अच्छी आएगी। तो ये देखिए, ऐसे करके मैं इसमें सिलाई लगा लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सिलाई मैंने लगा ली है, बहुत ही प्यारी सी फिनिशिंग आ गई है। और दोनों साइड पे देखिए, ऐसे ही मैंने जिप को लगा के और पट्टी लगा के इसको रेडी कर लिया है। अब मैं इसमें पहले क्या करूँगी, स्टिच करने से पहले हमने इसमें रनर जो है रनर डाल लेना है। तो रनर डालने के लिए आपने क्या करना है, एक साइड से जिप को थोड़ा बड़ा रखना है और एक साइड से थोड़ा सा जिप को छोटा रखना है। तो ये देखिए रनर जो बड़ी वाली साइड है ना हमने रखी है, ये देखिए जो बड़ी वाली साइड होती है ना वहाँ से हमने रनर को डालना होता है। तो एक साइड से पहले डालेंगे, पहले हमने ना पक्का बराबर करके इसको पकड़ लेना है ताकि रनर जब हम डालें तो bag हमारा बिल्कुल बराबर आए। एक साइड से हमने थोड़ा एक्स्ट्रा रखा होता है ना, तो वहीं से हमने डालना शुरू करना है। ये देखिए रनर को मैंने बीच में डाल दिया है। अब हमने bag को उल्टा लेना है, उल्टा करके इसको स्टिच करना है। तो स्टिच करने का मेथड तो सेम ही है, पहले भी मैंने कई सारे bag आपको बताए हैं जो स्टिच करने के लिए। तो <clears throat> ये देखिए ऐसे करके बराबर से हमने रखना है और जो हैंडल है ना उनका हमने ध्यान रखना है, अंदर से अच्छे से अंदर को कर लेना है, कहीं हमारे सिलाई में नहीं आए। तो सिलाई मैंने दोनों साइड पे लगा के ये देखिए इंटरलॉक कर लिया है। अब मैं नीचे वाली साइड पे एक सिलाई लगा दूंगी, ये देखो बराबर करने के लिए, ताकि हमारे ये बॉक्स बिल्कुल बराबर आएँ। तो अब हमने बॉक्स को ये देखिए ऐसे पकड़ना है और बिल्कुल सिलाई के साथ सिलाई ये देखो मिला के और बॉक्स को हमने स्टिच कर देना है। तो दोनों साइड से ऐसे ही बॉक्स जो हमने बनाए हैं उनको हम स्टिच कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इसमें ना हमने कोई फोम डाली है, ना ही क्विल्टिंग की है, लेकिन फिर भी हमारा ये bag जो है बहुत ही प्यारा बना है। तो इसको आप ऐसा bag आप घर पर आसानी से बना सकते हो। और Designing करने का आइडिया देखो मैंने आपको बता दिया है। तो थोड़ा सा हमें क्या चाहिए होता है, थोड़ा सा आइडिया मिल जाए ना, और थोड़ी सी creativity हम अपनी भी कर सकते हैं। अगर हम चीज़ें बनाने का शौक़ रखते हैं तो हमें कुछ ना कुछ आइडिया अपने आप खुद ही आ जाता है कि हम इस पर ये वाली चीज़ लगाएंगे तो ये काफ़ी प्यारा लगेगा। अभी मेरे पास ये कपड़ा पड़ा था ना, तो मैंने सोचा कि कौन सा डिज़ाइन इस पर बनाऊं। तो फिर मेरे दिमाग में आइडिया आया कि मैं जो ये थ्रेड है मेरे पास, रील है, डोरी वाली जो रील है, उसके साथ ही मैं आज Designing करूँगी। तो देखिए, मैंने सोचा नहीं था कि इतना प्यारा bag बनेगा, लेकिन मैं देख रही थी कि कुछ अलग सा आज मैं बनाऊंगी। तो जब ये bag रेडी हुआ ना तो मुझे भी बहुत ही प्यारा लगा ये। और जब मैंने इसमें मिरर वगैरह लगा दिए ना तो काफ़ी सुंदर लगा। तो फ्रेंड्स, आप घर पर ऐसा ही bag जो है तो आप मार्केट में लेकर लेने जाओगे तो आपको ये काफ़ी महंगा मिलेगा, काफ़ी कॉस्टली मिलेगा, लेकिन घर पे आप आसानी से रेडी कर सकते हो ऐसा bag. तो Designing करने का idea मैंने आपको दे दिया है। तो I hope आपको ये idea अच्छा लगा होगा। अब ये जो मिरर हैं तो ये ग्लास वाले मिरर हैं, जो एक प्लास्टिक वाले होते हैं ना वो वाले नहीं हैं। तो जो ग्लास वाले होते हैं ना मिरर, वो वाले मिरर हैं ये। तो हॉट ग्लू गन की हेल्प से मैं इस इनको चिपका लूँगी। तो आपने हॉट ग्लू जो है ज़्यादा सारी लगानी है गुलाई में, ये नहीं करना कि थोड़ी सी लगानी है तो ताकि अच्छे से पक्के लगेंगे, ये ना हो कि कहीं निकल जाएं। तो ज़्यादा सारी ग्लू लगा के, ये देखो इतनी सी रील लगी है मेरी, बाकी कितनी सारी बच गई है। तो ज़्यादा खर्चा इस पर नहीं आएगा, बहुत ही सस्ते में हमारा ये bag बनेगा। कोई भी कपड़ा आपके पास पड़ा हो आप यूज़ कर सकते हो। तो ये देखिए फ्रेंड्स, अंदर स्पेस भी इसमें काफ़ी है और बहुत ही प्यारा हमारा ये bag देखो रेडी हुआ है। तो डार्क कलर के ऊपर हमने वाइट कलर, क्रीम कलर का ये थ्रेड लगाया है ना, इसके साथ इसका लुक जो है बहुत ही प्यारा आया है। तो किसी भी ड्रेस के साथ आप सूट के साथ इसको कैरी कर सकते हो और बहुत ही प्यारा लगेगा, देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। तो सभी पूछेंगे कि कहाँ से लिया है आपने ये bag. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको अच्छा लगेगा तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। और फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और मुझे ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिएगा। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.